राजस्थान में कांग्रेस के खेमे में तो खलबली मची हुई है, लेकिन बीजेपी के खेमे में क्या चल रहा है और बीजेपी कैसे इस पूरे एपिसोड को, इस पूरे सियासी ड्रामे को देख रही है, इस पर बात करने के लिए राजस्थान बीजेपी के वरिष्ठ नेता Rajendra Rathore इस वक्त मेरे साथ हैं। सीधे उनसे बात करते हैं। राजेंद्र जी, स्वागत है आपका TV9 Bharatvarsh पर। सचिन पायलट एक बार फिर ऐसा लगा कि सीएम की कुर्सी पर पहुंच गए, लेकिन तभी अशोक गहलोत ने फिर अपना जादू चला और अब सामने है सब कुछ। कैसे देखती बीजेपी इसको?
राजस्थान के अंदर कांग्रेस को अगर मैं दो शब्दों में कहूं तो अब जो दृश्य है, राजनीतिक दृश्य है, जूतों में भर भर के दाल बांटी जा रही है अपनों को बांटने के लिए। और मैं समझता हूं कि पहली बार बहादुरी का काम किया है गहलोत साहब ने। ये बहादुरी उनको कितनी महंगी पड़ेगी ये तो वक्त बताएगा, पर Hindustan में गांधी परिवार के तीनों लोगों को, प्रियंका जी को, सोनिया जी को और राहुल जी को एक साथ अगर ललकारने का काम किसी ने किया तो अशोक गहलोत जी ने किया।
आप कह रहे हैं जिसको वो अध्यक्ष की कुर्सी पर बैठाने चाह रहे थे उसने उन्हीं के साथ बगावत कर दी।
मैं समझता हूं बगावत नहीं तो और क्या है, जब एक बार सारी चीज तय करके आए और उसके बाद यहां आकर पर्यवेक्षकों को उन्होंने तारीख दी थी। हमारी विधानसभा का सत्र एक दिन पहले इसीलिए स्थगित हुआ कब कांग्रेस की अंदरूनी राजनीतिक चरम पर है। और उसके बाद मैंने मेरी संसदीय जीवन के अंदर कई सरकारों को बनते और बिगड़ते देखा है, पर्यवेक्षकों को आते देखा है, पर इस प्रकार के दूतों की बेइज्जती मैंने कभी देखी नहीं। ये दूत राजतंत्र में भी राजाओं का प्रतिनिधि हुआ करते थे और लोकतंत्र में भी पार्टी आलाकमान का, तो आलाकमान को सीधो सीधी चुनौती दे डाली। इससे बड़ी चुनौती मैंने कभी देखी नहीं।
नहीं, लेकिन वो जो कह रहे हैं वो ये कह रहे हैं कि हम किसी को सीएम बना देंगे 102 में, गद्दार को नहीं बनाएंगे। वो सचिन पायलट को गद्दार कह रहे हैं, और गद्दार इसलिए क्योंकि कह रहे हैं दो साल पहले सचिन पायलट ने गद्दारी करके लगभग बीजेपी से समझौता कर ही लिया था।
देखिए, बीजेपी का नाम पहले भी उन्होंने ऐसा ही लिया, आज भी आप देख रहे हो दो खेमे बने हुए सामने हैं। अब पर्यवेक्षक खुद वो उस मंजर को देख रहे हैं। बीजेपी का पहले भी लेना देना नहीं था, पर मैं ये जरूर कहूंगा कि सचिन पायलट के साथ वो हुई जिस प्रकार किसान ने पूरी मेहनत से अपनी फसल को बोया और अचानक रात को कोई चोर आए और फसल काट के ले गए और किसान सुबह, मैं चोर नहीं कर रहा, मैं राजनीतिक दृश्य की बता रहा हूं।
आप गहलोत जी को चोर कह रहे हैं? हाँ।
गहलोत जी को चोर कैसे कह सकता हूं? गहलोत जी सम्मानीय नेता है, पर वो ठगे ठगे से रह गए। और जब संघर्ष था बीजेपी को अपदस्थ करने का, तो अगवा कौन था?
अच्छा, बीजेपी कैसे देख रही है इस बार? बीजेपी एकदम शांत है, कोई बीजेपी का मूव नहीं है। क्या बीजेपी को इस आपदा में अपने लिए कोई अवसर नहीं दिखता?
देखिए, हमने तो पहले भी किसी आपदा में अवसर नहीं देखा था। हम जनता के, जनता के मैंडेट के साथ ही अपने आप को आगे बढ़ाने की कोशिश करते हैं, पर बीजेपी इस रूप में जरूर देख रही है कि इस पूरे खेल के अंदर जो एक आज नहीं चला कल नहीं चला, इस सरकार की पैदाइशी से प्रारंभ हुआ था। अगर वो ठगा गया तो राजस्थान का अवाम ठगा गया। आज आप देख रहे हैं राजस्थान की जो हालात बनी है उसका मुख्य कारण है कि राजस्थान में अंतर्द्वंद थमने का नाम ही नहीं ले रहा। मुख्यमंत्री जी को अपनी कुर्सी बचाने में इतना समय देना पड़ा कि आज भी दे रहे हैं। इस, ये इससे बड़ा
आपको लगता है गहलोत छोड़ के जाएंगे सीएम की कुर्सी और कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष की कुर्सी पर?
देखिए, अब तो सारी चौसर बदल गई। जब गहलोत साहब ने ब्रीच ऑफ ट्रस्ट उन लोगों का कर दिया जो इनकी उनकी सबसे बड़ी ताकत थी। अब तो देखना है कि रीढ़ की हड्डी में कितना दम है गांधी परिवार के आला कमान को। उन, उनकी रीढ़ की हड्डी अगर भारत जोड़ने के लिए निकले हैं, कहीं कांग्रेस तोड़ने वाले इतने लोग सक्रिय हो जाएंगे। अगर राजस्थान का एपिसोड उन में जो आला कमान पीछे हटता है तो आप ये दिल के टुकड़े हजार वे को यहाँ गिरा वो वहाँ गिरा, उस तर्ज पर कांग्रेस बिखर जाएगी, विस्फोट होता है उस तरह।
मतलब बीजेपी ये कह रही है कि जब कांग्रेस के सबसे बड़े नेता भारत जोड़ो यात्रा पर निकले हुए हैं, उसी समय गांधी परिवार के सबसे करीबी आदमी ने कांग्रेस में तोड़फोड़ मचा दी।
निश्चित तौर पर यह सामने आ रहा है, इसमें बताने की आवश्यकता नहीं है। आपने देखा कभी ऐसा हुआ है? कल छावनी बना हुआ था उनका घर और और विधायकों को सीएमओ से सीएमआर से टेलीफोन कर करके बुलाया, कहा जा रहा था संसदीय कार्य मंत्री के घर जाओ। इससे अच्छा है कि साफ गोई से बात करते, पर्यवेक्षक आते, ये उनका खुद का मामला था। पर चूंकि हम भी राजस्थान की जनता है, राजस्थान में शासन अगर डोलेगा, डोलता ही रहेगा तो उसका खामियाजा जनता भुगतती है, जिसमें हम भी हैं।
सचिन पायलट के लिए बीजेपी के दरवाजे क्या खुले हैं अगर सचिन पायलट कोई ऐसा फैसला लेते हैं? क्योंकि ऐसा लगा था दो साल पहले कि सचिन पायलट किसी भी वक्त वो ज्योतिरादित्य सिंधिया की राह पकड़ लेंगे।
देखिए, मैं मेरे जैसा छोटा आदमी ये नहीं कह सकता किसके लिए रास्ते खुले हैं, ये आलाकमान तय करेगा। परंतु मैं ये कह सकता हूं कि जो कुछ हो रहा है, अपमानित करने की राजनीति चरम पर रही। कभी नकारा कहा गया, कभी नालायक कहा गया, कभी निकम्मा कहा गया, और अब तो बिल्कुल बड़े बड़े आबरू होकर तेरे कूचे से हम निकले, कूचे से निकाल दिया। ऐसा होता है कभी?
नहीं तो क्या सचिन पायलट के लिए सलाह है बीजेपी की? Rajendra Rathore जी की सचिन पायलट के लिए क्या सलाह है?
मैं मैं कुछ सलाह देना इसलिए कि कांग्रेस की अंदरूनी बात है, पर सचिन पायलट को ने संयम रखा, इसलिए उन्होंने आज तक अपने मुख से ऐसी कोई बात नहीं की, इसलिए मैं उनकी उन, उनके इस बात के लिए प्रशंसा जरूर करूंगा।
नहीं, कांग्रेस में एक नेतृत्व परिवर्तन की बात है, युवा नेताओं को आगे बढ़ाने की बात है। गहलोत कह रहे हैं कि मैं, गहलोत गुट ये कह रहा है कि मैं 102 में से किसी को भी सीएम बना दो। सचिन पायलट से क्या दिक्कत है अशोक गहलोत को?
देखिए, वैसे तो बहुमत उनके पास है, किसी को भी बना देंगे, बहुत काबिल लोग भी होंगे, पर राजस्थान का मुख्यमंत्री बना रहे हो, किसी किसी पंचायत का पंच भी बन बनने से पहले लोग टोक ठोक पोत के देखते हैं कि उसमें क्या दम होगा, क्या खम होगा। इस प्रकार का निर्णय उन्हें उन्हें नहीं करना चाहिए। जो भी योग्य बनाए, पर या तो साथ मिलाया क्यों, अब फिर जयचंद कह के उनको नकार रहे हो। पहले जब बगावत थी, बगावत के बाद में भरत मिलाप हुआ, भरत मिलाप दिल्ली में हुआ, आंसू निकले, आपस में गिले शिकवे दूर हुए, अब फिर वही बात।
बीजेपी बहुत चुटकी ले रही है इस पूरे मसले पर, लेकिन बीजेपी ये क्यों नहीं कह रही कि अगर सचिन पायलट अपने गुट के विधायकों के साथ आते हैं तो उनका स्वागत है। आपने तमाम ज्योतिरादित्य का स्वागत किया, जितिन प्रसाद का स्वागत किया, सचिन पायलट पर इतना आप लोग चुप होकर क्यों बोल रहे हैं?
देखिए, ये सवाल अरुण सिंह जी इसका उनसे पूछिए जो हमारे प्रभारी, अच्छा जवाब वो देंगे और कुछ जवाब छोटा मोटा सतीश पूनिया जी भी दे सकते हैं। Rajendra Rathore एक्स छोटा नेता।
लेकिन सचिन पायलट आए तो कोई दिक्कत तो नहीं?
नहीं, मैं, मेरे लिए कोई दिक्कत नहीं, पर ये फैसला करेंगे हमारे आलाकमान और ये पूरा फैसला आपको बताएंगे अरुण सिंह जी जो प्रभारी है हमारे राजस्थान के महा, राष्ट्रीय महामंत्री, उनसे पूछिए, वो बताएंगे आप।
चलिए, तो देखिए, बीजेपी नेता सचिन पायलट के बीजेपी में आने को लेकर तो खुलकर बोलने को कुछ तैयार नहीं राजस्थान में, लेकिन ये जरूर कह रहे हैं कि सचिन पायलट का बार-बार अपमान किया जा रहा है और अब ये सचिन पायलट को तय करना है कि उनका आगे का कदम क्या होगा और आला कमान को यह तय करना है कि गहलोत की इस बगावत के बाद गहलोत का भविष्य पार्टी में क्या होगा। कैमरा सहयोगी कपिल के साथ gauravaggarwal, TV9 Bharatvarsh, जयपुर।